तो आज हमारे पास है पोल्ट्रोनिक कंपनी तरफ से आने वाले ट्वेड फोर माउस और सच में बता रहा हूं यह जो माउस है हम लोगो यूज करते हुए दो से तीन दिन हो गए पहले बात करते है प्राइस के बारे में यह आपको अमेजिंग फीचर जो है वो पॉल्ट्रोनिक्स में आपको इसके अंदर देखने को मिलने वाली है तो सारा कुछ वीडियो के बतालो तो अगर आपको वीडियो को लाइक करी चैनल को सब्सक्राइब कर लिए क्यूंकि हम ल silent buttons होने वाले dynamic RGB lights देखने को मिलती है rechargeable batteries है 50 lakh आप इसमे clicks अगर कर पाओगे तो इसके बारे में आगे में वीडियो को बताने वाला हूं तो बॉक्स को यह पे open कर लेके जल्दी से तो यहां से box को open करते है तो हमारा actual में जो mouse हो हमको देखने को आप मिल आता है इसको बाद म आता है तो चलिए फिर mouse को यहां पर open कर लेते हैं और first look में अगर mouse की बात करें तो कितना प्यारा लग रहा है यह mouse छोटा सा आपको देखने को मिल आता है और सच में पूरा matte finish के साथ आता है तो अगर आप इसको यहां पर daily purpose से भी use करोगे तो बहुत ज़दा मज़ा आने आता है और अगर बात करें आप यह scrolling wheel के बारे में तो यह आपको rubber फिल से देखने को मिलती है तो जब भी आप इसको अपने desktop पर रखके scrolling बगारा करोगे बहुत ज़दा आपको comfortable आप फिल देखने को मिलता है यहां पर यहां पर देखने को मिलता है जिससे आप 1600 से 1600 सकते है आपकी DVI यहां पर select कर सकते हो और जिनको भी DVI पता नहीं है मैं सीजी सा मैं आपको बता देता हूं DVI मतलब यह होता है कि जो आपका cursor होता है उसकी आपी speed को आपे calculate मतलब यहां पर यहां पर customize कर सकते हो कितनी कम इसकी speed चाहिए कितनी ज़्यादा speed चाहिए 1600 पर बहुत ज़्यादा हो जाती है और और दीते पी कम करोगे तो कम हो जाएगी तो according to आपकी users के calling आप इसको control भी कर सकते हो तो mouse का design मुझे काफी ज़्यादा पसंद आया है यहां पर नीचे आपको portronic सा जो है यहां पर लोगो देखने को मिलता है back side के अगर बात करते हो आपको power of on button देखने को मिलता है और बीच में आपको RGB वाला भी देखने को मिलता है तो अगर आपको RGB on करनी है तो आप बीच में कर दो यह तो बिना RGB कर आपको यूज करना है तो आप सीधे on button पे click करोगे तो वहां पे आप उसको use भी कर पाओगे इ काफी जदा issue यहां पर पड़ जाता है कि अगर आप RGB भी यूज करते हो तो definitely थोड़ी सी बैटरी आपकी जादा जाएगी बट अगर आप on mode पर मतलब बिना RGB कर यूज करोगे तो थोड़ी सी बैटरी आपकी जाबा चलती है वैसे इसके इंदर यह चीज बहुत मुझे को मिलता है और एक नॉर्मली Bluetooth 5.3 देखने को मिलता है तो अगर ब्लूप 5.3 से करोगे तो स्टेबिल्टी थोड़ी सी सही मिलती है और ट्वाइट 4 प्लस के अगर जो Bluetooth पर आप करते हो तो और ज्यादा लेटेंसी काम हो जाती जिसके वेसे वैसे इतना कुछ पता नीचलने दॉंगल जो है वो लगा हुए तो आप लगा के अपने लैप्टॉप वगेरा में या डेक्स्टॉप में आप इसको यूज कर सकते हो अब बात करते हैं के डिजाइन बगरा तो मैंने बताया डिजाइन काफी जरा अच्छी है और जी भी आपको इसके अंदर देखने को मि है एक जी जो यहां पर टाइप सी पोड़ देखने को मिलता है तो इसके इंदर कोई भी सेल नहीं लगाना पड़ेगा आपको नॉर्मल्लिया अप टाइप सी पोर से इसको चार्ज कर सकते हो यूज कर सकते हो बैट्री लाइफ के अगर बात कर तो यहां पर जो पॉल्ट्र चलना है क्योंकि अगर मैं इसी प्राइज में MI का माउस आता है या आपके लॉजिटेक के जो माउस आते है उसको भी मैंने यूज किया है उसमें जो फंक्शनल आपको देखने को मिलता है उसमें बैटर बकप बहुत सदा है तो यहां पर एक जो डिसद्वांटेज मुझे लगा कि बैटरी बैकप थोड़ा सक्काम है अगर आप बहुत तरह माउस यूज नहीं करते हो डेली परपस के आप थोड़ी टास्किंग वगएरा स्कॉलिंग वगएरा करते हो या वैब ब्रॉजिंग वगएरा करते हो तो यह चीज मेरे साब से काफी सही है कि आपको जिस तो इस माउस के बारे में कमेंट बॉक्स से कमेंट करें जरूर बताएगा और अगर वीडियो में वीडियो को लाइक करेगा चले फिर आज के वीडियो में थाही थेंक्स फॉर वाचिए